चूड़ी वाले आज पहना दे चूड़ी।
तो दोस्तों, आज हम जानेंगे Ullu web series chudiwala episode one की स्टोरी के बारे में। वेब सीरीज की शुरुआत एक गांव से होती है, जहां साइकिल पर मुरारी नाम का चूड़ी वाला गांव-गांव घूमकर औरतों को चूड़ी बेचता है। सबसे पहले वो एक औरत के पास रुकता है जिसका नाम भौरी होता है। मुरारी भौरी के पास रुकता है और अपने साइकिल का भोंपू बजाकर कहता है कि कौन सी चूड़ियां दूं, लाल, पीली, हरी, नीली, सब चूड़ियां है मेरे पास। तो भौरी का चूड़ियां देखकर खरीदने का मन होता है, पर बेचारी के पास पैसे नहीं होते, इसलिए वो नहीं खरीदती और मुरारी से कहती है कि बाद में आना। मुरारी कहता है ठीक है, मैं तो रोज ही आता हूँ, और साइकिल का भोंपू बजाकर वहां से निकल जाता है। अगले सीन में कजरी नाम की मस्त दिखने वाली औरत किराना दुकान के पीसीओ से अपने पति को कॉल लगाकर जोर जोर से कहती है कि पांच महीने हो गए, घर का सारा राशन खत्म हो गया, न तुम आते हो न तुम्हारा मनी ऑर्डर आता है, अब जल्दी से मनी ऑर्डर कर दो, नहीं तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, और गुस्से से फोन रख देती है। वहीं साइड में किराना दुकान का मालिक हरामी की तरह कजरी को गंदी नीयत से देख रहा होता है और कजरी से कहता है कुछ पैसे चाहिए तो हमसे ले लो, बाद में जब तुम्हारा पति मनी ऑर्डर करेगा तब दे देना। पर कजरी कहती है टकले मुंह के ज्यादा धन्ना सेठ मत बन, पता है मुझे तू पैसे देगा और बाद में मेरी लेगा, और कजरी वहां से निकल जाती है। अचानक वहां से मुरारी जाते रहता है और कजरी उसके साइकिल से टकरा जाती है और कहती है कि डाल दे मेरे ऊपर अपनी साइकिल। मुरारी कहता है माफ करना, पर आप ही साइकिल से टकरा गई, मेरी गलती नहीं है। तो कजरी कहती है हाँ, जैसे मैं तो चाहती हूँ कि लोग आए और मेरे ऊपर साइकिल चढ़ाए। तो मुरारी कहता है गुस्सा मत करो, और ये देखो चूड़ियां, लाल, पीली, हरी, नीली सब है। कजरी भी चूड़ियां देखकर आकर्षित हो जाती है, पर पति ने पैसे नहीं भेजे होते हैं तो बेचारी नहीं ले पाती और वहां से निकल जाती है। अगले सीन में एक नाई सरपंच के घर सरपंच जी की दाढ़ी बना रहा होता है। सरपंच उससे बगल के बाल भी साफ कराता है और उसके बदले अपने बीवी से कहकर एक किलो चावल और गेहूं देने को कहता है। जब सरपंच की रसीली बीवी गेहूं की पोटली लेकर आती है तो उसके बड़े-बड़े सामान को देखकर नाई का वस्त्रा खड़ा हो जाता है और नाई पोटली लेकर वहां से चला जाता है। फिर सरपंच अपने बीवी से कहता है आज तो मैंने सभी जगह के बाल साफ किए हैं, आज तो मस्त कबड्डी खेलेंगे। और बीवी को कमरे में ले जाकर सब कुछ उतारकर पूरी तरह से गर्म करके दो चार दाव मार के ढेर हो जाता है। तो उसकी बीवी कहती है बातें तो बड़ी-बड़ी कर रहे थे, थोड़ी देर भी टिक नहीं पाए। तो सरपंच कहता है ज्यादा उतावली मत बन, नहीं तो तेरे ऊपर घोड़ा छोड़ दूंगा, फिर हिनहिनाते फिरेगी। फिर अगले सीन में बेचारी भौरी अपने पति को खाना परोसती है और कहती है कि मेरे हाथ कब से खाली है, चूड़ियां दिला दो। तो उसका पति कहता है क्या करेगी चूड़ी पहनकर, काम करेगी तो टूट जाएगी, पर वो जिद करती है। तो उसका पति कहता है अगले हफ्ते प्रधान जी के वहां फसल काटने जाना है, तो मुझे कुछ पैसे मिलेंगे तब खरीद लेना। तो भौरी के चेहरे पर थोड़ी मुस्कान आ जाती है। फिर उसका पति कहता है कि बहुत थक गया हूँ खेत में काम करके, और सो जाता है। और भौरी उसके पैर दबाती है और धीरे से अपना हाथ उसके सामान पर लगाती है, पर वो उसे झिड़कता है और कहता है मेरे शरीर में ताकत नहीं बची है, तू सो जा। और भौरी प्यासी सो जाती है। फिर सुबह सुबह मुरारी चूड़ी लेकर कजरी के घर आता है और भोंपू बजाता है। कजरी खुश होकर बाहर आती है, पर कहती है बाद में लूंगी। पर मुरारी कहता है मुझे पता है तुम्हारे पति का मनी ऑर्डर अभी तक नहीं आया है, पर तुम चूड़ी ले लो और पैसे बाद में दे देना। तो कजरी कहती इतनी मेहरबानी क्यों? तो मुरारी कहता है धंधा है उधारी का, इसमें क्या मेहरबानी, कैसी मेहरबानी। और कजरी को सुनहरी कलर की चूड़ी उसका हाथ पकड़कर पहनाता है और उसके हाथ को छूकर कहता है बहुत सुंदर है आपकी मुस्कान और आपकी चूड़ियां। कजरी भी लाल साड़ी और सुनहरी चूड़ियों में कमाल लगती है और मुरारी की तारीफें सुनकर बहुत खुश होती है। मुरारी से कहती है तुम्हारी शादी नहीं हुई क्या? तो मुरारी कहता है नहीं, कोई मिली नहीं आप जैसी सुंदर। तब तो कजरी और भी ज्यादा खुश हो जाती है और मुरारी को इशारा देकर कमरे में चली जाती है। फिर क्या, मुरारी कजरी की कचौरी बना देता है और कजरी पूरी तरह से मधुमस्त हो जाती है। और इसी के साथ एपिसोड वन खत्म हो जाता है। तो दोस्तों इस स्टोरी में यही दिखाया गया है कि गांव की औरतें किसी न किसी वजह से अपने पतियों से संतुष्ट नहीं रहती और मुरारी अपनी चिकनी चोपड़ी बातों से औरतों की तारीफ करता है और उन्हें चूड़ियां पहना पहना कर लेता है और खुश करता है। नेक्स्ट एपिसोड में मुरारी भौरी और सरपंच की बीवी को भी इसी तरह से खुश करेगा, पर किस अंदाज में करेगा जल्द ही हम एपिसोड टू में जानेंगे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको chudiwala web series की कहानी? अगर पसंद आई तो Like कीजिए और channel को Subscribe कीजिए ऐसे ही स्टोरी एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस देखने के लिए। धन्यवाद।